हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे एक फ्यूचर की जब भी बातें होती है तो एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट, एक पर्टिकुलर सेक्टर बहुत ज़्यादा चर्चे में रहता है, राइट। एंड वो अगर हम लोग यहाँ पे बात करें ELECTRIC VEHICLE से रिलेटेड, यस दोस्तों, ELECTRIC VEHICLE ये फ्यूचर ये सभी लोगों को पता है। हाँ, इसके लिए टाइम लगेगा, ये भी उतनी सच्चाई है। ये कोई पाँच छः साल का प्रोजेक्ट नहीं है, बहुत ज़्यादा, कम से कम दस साल तो पकड़ के ही चलना, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। बट येस, जिस रफ्तार से यहाँ पे पूरी दुनिया चल रही है इंक्लूडिंग इंडिया, ये ज़रूर हम लोग को आगे जाके ज़बरदस्त मतलब बूम होते हुए देखने को मिलने वाला है। सो ELECTRIC VEHICLE की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो बहुत सारे स्टॉक्स हम लोगों ने यहाँ पे देख लिए, बहुत सारे different different stocks, four vehicle वाले देख लिए, राइट। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें तो पावर चार्जिंग वाले यहाँ पे स्टॉक्स देख लिए। तो एक ऐसा स्टॉक है दोस्तों, अगर देखा जाए तो ELECTRIC VEHICLE में ज़बरदस्त धूम मचाते हुए हम लोग को देखने को मिल सकता है। प्लस अगर हम लोग देखा जाए तो कंपनी वो फंडामेंटली स्ट्रांग भी है। मैं कोई नई कंपनी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं वापस कहना चाहूँगा दोस्तों, बहुत सारे लोगों की थोड़ी सी कंप्लेंट होती है, सर सेम स्टॉक्स यहाँ पे हो रहे हैं। यस दोस्तों, सेम स्टॉक्स होंगे, क्योंकि मार्केट में देखा जाए ना तो पंद्रह सौ, सत्रह सौ, मतलब चलो दो हज़ार स्टॉक्स है। अभी देखा जाए तो उसमें से भी अच्छे चु-, चुन के अगर आप लोग सामने रखते हो ना, सो दो सौ तीन सौ ही निकलेंगे। बाकी के स्टॉक्स अगर आप देखोगे तो इधर उधर के स्टॉक्स है। सो अच्छे स्टॉक्स के साथ ही डील करना होता है। ऐसी कोई बात नहीं कि आपको ये स्टॉक्स ने पचास परसेंट का रिटर्न दिया, पाँच सौ परसेंट दिया, चलो अभी इसको निकाल देते हैं, दूसरे स्टॉक्स में जंप करते हैं, ऐसी बिल्कुल भी बातें नहीं होती है। आप खुद देख लेना, जो बड़े इन्वेस्टर है वो स्टॉक्स को दस दस बीस बीस साल होल्ड करते हैं, राइट। तो ये दिमाग से ये बातें छोड़ देना कि हम लोगों को नया ट्राई करना है। जो मैं हमेशा कहता हूँ, हम लोग कोई होटल में नहीं आए, चलो आज नया टेस्ट कर लेते हैं, राइट। तो चलो आ जाते, ऐसा कौन सा स्टॉक है जो कि ELECTRIC VEHICLE में सबसे, सबका यहाँ पे बाप भी निकल सकता है। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है हम लोग हमेशा कंपनी के पहले फंडामेंटल्स एक एक चेक करते जाएंगे, क्योंकि कंपनी के फंडामेंटल्स स्ट्रांग रहेंगे ना तो एक सबसे बड़ा एडवांटेज रहता है। जैसे मैंने हमेशा आपको बताया कि कंपनी के पिलर स्ट्रांग रहेंगे ना तो चलिए एक बार कंपनी नीचे भी गई ना तो वो वापस कमबैक जरूर करती है। हाँ, टाइम लग सकता है, हम लोगों ने सोचा था दो साल में होगा, तीन साल में होगा, हो सकता है शायद से पाँच साल भी लग जाए, बट वो कमबैक जरूर करेगी। एंड यही चीज़ हम लोग को मार्च के मंथ में भी देखने को मिला। गिरे तो सभी स्टॉक्स थे मतलब कोविड के दरमियान, एंड आज आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे वो स्टॉक्स कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। सो, अगर हम लोग देखें कंपनी की बैलेंस शीट तो लगभग कंपनी के पास साढ़े ग्यारह हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की रिजर्व्स है, तो ये ज़बरदस्त एक पॉइंट है। कंपनी के लोन की अगर हम लोग बात करें, कितना लॉन्ग टर्म बोरिंग ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, पहले सिक्सटी एट करोड़, देन तेरह करोड़ एंड अभी समवेयर अराउंड साढ़े दस करोड़ के आसपास। सो कंपनी का कर्जा लगातार यहाँ पे कम हो रहा है, तो ये भी एक बहुत ही अच्छा साइन है जो कि आप लोग देख सकते हो। उसी के साथ साथ शॉर्ट टर्म बोरिंग देख सकते हो, अभी फिलहाल इसमें कोई भी नहीं है, ये फ्लक्चुएट होता रहता है, अभी दस करोड़ बाद में पंद्रह करोड़, ये एक साल के अंदर की बात है जो आप लोगों को यहाँ पे पता होनी चाहिए। देन अगर मैं यहाँ पे बात करूँ कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, बहुत ध्यान से देख लेना, साढ़े आठ करोड़ के आ-, उस मतलब उससे भी ज़्यादा है, उसी के आसपास हम कह सकते हैं कैश एंड कैश बैलेंस इक्विवेलेंट है। सो हम लोग कह सकते हैं कि कंपनी की बैलेंस शीट हम लोग को डिसेंट यहाँ पे नज़र आ रही है, कोई ऐसी बात नहीं कि बहुत ज़्यादा कर्जा है, कंपनी का कैश बहुत कम है, रिजर्व्स नेगेटिव में चल रहे हैं, ऐसी कोई भी बात यहाँ पे नहीं है।
दोस्तों उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पे बात करें रेवेन्यू की, तो कंपनी का रेवेन्यू हम लोगों को इनलाइन ही परफॉर्मेंस देते हुए देखने को मिल रहा है। आप लोग कह सकते हैं कंपनी अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है। प्रॉफिट की अगर हम लोग बात करें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का प्रॉफिट हम लोग को यहाँ पे जो कोविड के बाद का यहाँ पे परफॉर्मेंस आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जंप करते हुए यहाँ पे देखने को मिल रहा है। जितना आप लोग चेक करना चाहते हो यहाँ पे अगर मैं एग्जैक्टली रख दूँ तो 194 करोड़ के आसपास हम लोग को देखने को मिल रहा है। जो बार्स है छोटे मोटे देखने को मिल रहे हैं उस पर नहीं जाने आप लोगों ने, ये पॉइंट आप लोगों ने यहाँ पे फोकस में ज़रूर रखना है। सो 194 करोड़ का भी प्रॉफिट कंपनी का बहुत ही अच्छा खासा हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो, बहुत सारे लोग ये भी सोचते होंगे सर ये प्रॉफिट तो नज़र आ रहा है बट ये इतना बड़ा प्रॉफिट ये क्या है? तो दोस्तों यहाँ पे कुछ तो इशू रहेगा, अब मतलब कुछ ना कुछ आप लोगों को इवेंट भी देखने को मिलेगा, यहाँ पे रिजल्ट में कुछ पॉइंट्स भी रहेंगे। 6400 मतलब छः साढ़े छः हज़ार करोड़ का प्रॉफिट यहाँ पे कुछ तो आप लोगों को एडजस्टमेंट भी देखने को मिलेंगे। सो ये ज़रूर चेक कर लेना, ये आप लोगों का होमवर्क भी रहेगा, ये भी आप लोगों ने चेक करना है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं नॉर्मल है, ये सडनली इतना बड़ा स्पाइक है, राइट, तो इससे आप लोगों ने कंफ्यूज नहीं होना है। देन अगर हम लोग बात करें सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर के ऊपर, यस दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग प्रमोटर की होल्डिंग देख लेते हैं सबसे पहले, तो प्रमोटर देख लेना 31%, 34%, 34.59, 35% and then 37, somewhere around 38%। Promoter लगातार अपने SHARES यहाँ पे खरीदते ही जा रहे हैं, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। ये एक बहुत ही बड़ी मतलब हम कह सकते हैं कंपनी है, बहुत सारे लोग इसको ईजिली गेस भी कर सकते हैं। फॉरेन इन्वेस्टर की बात करें तो वो भी आप देख सकते हैं अच्छा खासा यहाँ पे उन्होंने भी सवा बारह परसेंट के आसपास होल्डिंग रखी है, मतलब बड़ा ही है। डीआईएस की बात करें तो ज़्यादा खुश नजर नहीं आते, 38% से 24% देखने को मिल रहे हैं, राइट। एंड पब्लिक की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे मैं आपके सामने रखना चाहूँगा, पब्लिक की होल्डिंग भी 25-26% यहाँ पे नज़र फिलहाल तो आ रही है। दोस्तों हम लोग वापस आ चुके हैं प्रमोटर के होल्डिंग के ऊपर। सिर्फ ये बात बताने के लिए यहाँ पे कोई भी शेयर प्रमोटर का गिरवी नहीं है, ये पॉइंट स्किप रहा था तो इसीलिए आप लोगों को बता दिया। डिलीवरीज की बात करें तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो लगभग 18% के आसपास डिलीवरीज हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। कंपनी के हाई की बात करें तो दोस्तों कंपनी का हाई बहुत ही बड़ा है, लगभग 778 और वी कैन से चलो राउंडेड पकड़ लेते हैं 800 के आसपास है, राइट। 778, 800 के आसपास कंपनी का हाई यहाँ पे चल रहा है। एंड फिलहाल कंपनी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें सो समवेयर अराउंड 600 के आसपास चल रही है, मतलब अभी भी कंपनी को बहुत यहाँ पे लंबा सफ़र काटना है, ऐसी ईजी बात नहीं है, बहुत ज़्यादा टाइम भी लग सकता है, क्योंकि जैसे हम लोग बात करें ELECTRIC VEHICLE, ये कोई ईजी प्रोजेक्ट नहीं है, टाइम बहुत ज़्यादा लगने वाला है, राइट। सो अभी मार्केट इतने हायर लेवल पे होने के बावजूद कंपनी इस लेवल को अचीव नहीं कर पा रही, तो ये भी पॉइंट आप लोगों ने ज़रूर यहाँ पे नोट करके चलना चाहिए। सो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कंपनी का चार्ट पैटर्न आज के दिन का ओपन किया। ऑब्वियसली गूगल में कुछ ना इश्यूज यहाँ पे चल रहे हैं तो इसलिए चार्ट पैटर्न देखने को नहीं मिल रहा है। तो ये कौन सी कंपनी है दोस्तों, तो यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा टाटा केमिकल्स। यस दोस्तों टाटा केमिकल्स आप सभी लोगों को पता होगा, बीच में मैंने एक वीडियो बनाया था बहुत ही बड़ी हेडलाइन के साथ कि प्रमोटर ने इतने लाखों SHARES खरीदे एंड एक बार नहीं दो बार खरीदे थे। बहुत ही बड़ी क्वांटिटी प्रमोटर्स ने यहाँ पे खरीदी थी। सो डेफिनेटली हम लोग को बहुत, देखिए ये जो टाटा, उसी के साथ साथ बिरला, अंबानी, राइट, ये राकेश झुनझुनवाला, इनके जो, अ, होल्डिंग रहती है ना, कभी भी इन्वेस्ट करते हैं तो आपको क्या लगता है दो साल के लिए, तीन साल, ये सालों साल होल्ड करते हैं, बहुत लंबे सालों के लिए, राइट। तो ये चीज़ें भी आप लोगों ने ज़रूर यहाँ पे कंसिडर करनी चाहिए। सो टाटा केमिकल ये एक स्टॉक है जो कि आपके सामने, एंड आप सब लोगों को पता है बैटरीज से रिलेटेड, लिथियम आयन बैटरीज से रिलेटेड ये कंपनी बहुत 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 ज़्यादा फेमस है, राइट। एंड चाइना को भी ये पूरी तरीके से यहाँ पे टक्कर भी देती है इसी सेगमेंट में। सो अगर देखा जाए तो टाटा केमिकल्स बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे ग्रो हो चुकी कंपनी है। एंड ये आगे भी अगर मैं बात करूँ, ये कोई एक दो साल की बात नहीं हो रही दोस्तों, जैसे मैंने बात लिखा है साफ साफ, ELECTRIC VEHICLE में जो भी लोग कोई भी स्टॉक्स अगर आप लोग पिक करते हैं ELECTRIC VEHICLE के पर्पज से, तो आप लोगों का नज़रिया मिनिमम, बहुत ध्यान से सुनना, मिनिमम पाँच साल का तो होना चाहिए। सर पाँच साल, यस पाँच साल, जैसे मैंने कहा ये इतना ईजी बात नहीं है। ELECTRIC VEHICLE की शुरुआत कहाँ पे होगी? सिटी साइड में आप लोगों को ज़्यादा देखने को मिलेगा, वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, राइट। व्हीकल सिर्फ बना के छोड़ना नहीं है, उसकी के साथ साथ चार्जिंग स्टेशन भी रहेंगे, बहुत सारे गैरेजेस से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें रहेंगी, तब जाके हम लोग को वो प्रॉपरली सेटअप होते हुए देखने को मिलेगा, राइट। तो सरकार अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही है। सो हम लोग कह सकते हैं दोस्तों टाटा केमिकल इस कंपनी के ऊपर आप लोगों ने यहाँ पे फोकस रखना है, जो कि लॉन्ग टर्म के लिए, बहुत ही लंबे टाइम के लिए अगर आप लोग रिस्क लेना चाहते हो तो इस कंपनी के बारे में विचार यहाँ पे कर सकते हो। बट यहाँ पे एक बात भी कहना चाहूँगा कि ये कंपनी कंपैरेटिवली वॉलेटाइल भी है। यस, टॉप लेवल पे जाके सडनली गिर भी जाती है। ऐसे भी बहुत ज़्यादा इवेंट्स हम लोग को टाटा केमिकल्स में यहाँ पे देखने को मिले हैं। सो कंपनी खराब नहीं, टाटा ग्रुप के तो शेयर्स आप लोगों को पता है, एंड टाटा के जो मेन बिजनेसेस है उसमें से ही ये है, मतलब केमिकल, उसी के साथ साथ स्टील, मोटर, ये टाटा के बड़े-बड़े बिजनेसेस है, राइट, जिसको वो छोड़ते नहीं कभी भी टाटा से रिलेटेड। तो बस यही कहना चाहूँगा दोस्तों, ELECTRIC VEHICLE के लिए अगर आप लोग टारगेट करना चाहते हो एक बहुत बड़े SHARE के लिए, तो टाटा केमिकल ये पीछे नहीं रहना चाहिए, बस इतना मैं कह रहा हूँ। खरीदना है नहीं खरीदना है वो आपके ऊपर है, क्योंकि हर एक की रिस्क टेकिंग एबिलिटी अलग होती है। बट इतना मैं कह सकता हूँ, अगर आप टाटा केमिकल को छू रहे हो तो आप लोगों का नज़रिया छोटा नहीं होना चाहिए, इतना भी मैं स्ट्रेट अवे आप लोगों को कह रहा हूँ, वरना ऐसा नहीं होना चाहिए कि लो एंटर कर लिया एंड चार महीने के बाद आप लोग पूछ रहे हैं कि अभी हम लोग क्या करें। सो वो चीज़ काम ही नहीं करेगी, क्योंकि आप लोगों का एंट्री लेवल ही इसीलिए के लिए कि आप लोग ELECTRIC VEHICLE के लिए आ रहे हो। तो ये बात आप लोगों को पता यहाँ पे होनी चाहिए। सो अगेन कहना चाहूँगा, टाटा केमिकल ये बहुत ही ज़बरदस्त स्टॉक है एंड जैसे मैंने बताया फिलहाल 591 पे यहाँ पे चल रहा है एंड इसका हाई है 778, तो उसके और भी हम लोग को जाते हुए देखने को भी मिल सकता है, बट उसके लिए भी वक्त लगेगा। सो आप चाहो तो देख सकते हैं टाटा केमिकल से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है सारी की सारी यहाँ पे लिखी हुई है। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों जितनी भी बातें थी वो मैंने आपको लोगों के लिए यहाँ पे रख दी है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।